मंदिरों का नगर भी कहा जाता है एसा कोई कथाकार नहीं होगा जो मनासा नहीं आना चाहता होगा क्योंकि यह मंदिरों का नगर है जहां कथाकार कथा करना पसंद करते हैं कथा कहना पसंद करते हैं पीछे महादेव की होली सीहोर की हुई महादेव की होली आश्टा की हुई आश्टा की महादेव की होली 29 तारीक हो हुई जिसमें गुलाल की जगा कोई नारियल फेका गया जिसके कारणवाज ब्रेन में थोड़ा सा दिक्कता गया है तो जो गुमा जैसे की चोट लगती है तो गुमा उपर उठता है तो वो अंदर की और चोट लगने के कारणव अंदर सूजन हो गई है ब्रेन में तो डॉक्टरों के हिसाब से माइंड पर ज्यादा जोर नहीं दे सकते और लगातार दवाईयों पर वियाल थोड़ा सा रहना पड़ेगा तो जब तक डॉक्टर परमीशन नहीं देते तब तक कथा हम कर नहीं सकते आप हमारी जीजी हो और आप हमारे जीजा हो एक भाई के दर्द को आप जानते हो तो मुझे उम्मीद है कि आप सब यह पहुचे आप लोगों को कष्ट हुआ और केवल हमारे बच्चन को निभाना था इसलिए हॉस्पिटिल से चुट्टी करा कर मैं आज आप लोगों के बीच में आया थोड़ा कष्ट आपको हुआ होगा कि आप लोग अपना अपना खर्चा करकर यहां तक पहुचे होगे पर विश्वास रखियेगा हम देवडा परिवारत को यह बच्चन दे कर जाते हैं और मनासा वालों को यह कोई खर्चा आपको नहीं करना पड़ेगा अगले वर्ष बिटले सिवा समितिस का थाको करने के लिए इनी यजमान के पतपर हम आएंगे हमरे कलेक्टर महोदय, SP, SDM, TI, SSP, SP, कमिशनर यहां के विदायक, यहां के सांसर, यहां के नगरपली का अध्यक्ष यहां के अध्यक्ष महोदय यह सब बहुत सुचारू रूप से उसका थाका योजन करेंगे और उसका खर्चा पूरी विठले सिवा समीती उठाएगे आपको उसकी चिंता नहीं करना है बस थोड़ा शरीर में कष्ट होने के कारण बस हम हमारे मस्तिश्क पर जोर नहीं दे सकते और ज़्यादा बोल नहीं सकते इसलिए आप लोगों से छमा मांगने के लिए हम यहाँ हैं और जितने भी इश्रोता भाई वहन आस्था चेनल पर लाइब देख रहे हैं सोशल मीडिया पर सुन रहे हैं उनसे भी हम छमा चाहते हैं आप कथा अगर हमको थोड़ा बहुत भी आराम अगर लगता है तो हम आगे की कथाएं करेंगे नहीं तो जो कथाएं आगे भी बिलासपूर और हाले कोसा चत्तिस गड़ यह भी कथाएं कैंसिल हो जाएगी तो शरीर पर क्योंकि अगर हम पहले भी कथाओं में कहते हैं प्रथम सुख निरोगी काया तो अगर सुख है शरीर का तो आपको कथाएं आगे मिलती रहेगी और आप बाबा की श्रिण में रहेंगे नरियल का प्रेशर थोड़ा तेज था इसलिए वो चोट अंदर बेट गई है जिससे सूजन है थोड़ा उसमें तकलिप ज़्यादा हो रही है जिसके कारण वर्ष आप लोगों से हम छमा चाहेंगे पर आप लोगों से मिलना हुआ थोड़ी गलती हमारी हो गई जो हम आप लोगों के बीच कथा नहीं कर पा रहे हैं पर अगले वर्ष पक्का है न जीजियो जमके तो बोलो पक्का है न और मेरे जीजा जितने बेटें हैं गवार जोड़दार ताली वजाकर आपकी तरफ से भी पक्का है न हम स्वयम आएं उसमें किसी का खर्चा नहीं केवल आप लोगों को आकर कथा को श्रवन करना रहेगा और अभी जितनी संख्या में आप लाखो की संख्या में आए हो उस अगली कथा में आप प्रथम दिन से ही पाँच लाख से शुरूबात करना और इस कथा का लाब लेना मना नहीं आप तो एकवारपुना फिर चामा चाते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं यहां प्रशासन ने भी बहुत अच्छी विवस्था समा ली है देवड़ा परिवार ने पहले तो कथा कैंसिल हो गई थी फिर वापिस देवड़ा परिवार ने प्रयास किया यहां के यह कथा यहां बापिस मिली पर कि कथा में बाबा देव दिद्यों महादेव को जब कराना होगा आज भी हमारे देवड़ा परिवार की माता जी कि आंख में आसू थे हमने का मा तो चिंता मत कर तेरा बेटा तुझे वचन दे कर जाता है एक साल में बापिस आऊंगा कथा क करने के लिए और दिल से करेंगे तो मैं चमा चाते हुए इस कथा को यहीं पर विराम देता हूं और प्रयास करूंगा आप सब मुझे चमा करेंगे श्री शिवाय नमस्तू अभ्यम आपका ये भाई फिर मिलेगा बापिस पुनाहा जब तक स्वास्थीक नहीं होता आगे क जो भी कथा हैं रहेंगी वो केंसिल होती जाएंगी जो आसता चेनल पर सुन रहे हैं वो ध्यान रखें इस चीज़ का शिरी शिवाय नमस्तू भ्यम आज से जो लाइफ कथा थी वो ना आते हुए डी लाइफ उबरिश्वर धाम की जो रुद्राप चुस्व की कथा है वो इनके कारणवश्ची ही यह लोग तो आये थे हॉस्पिटिल मिलने के लिए और अस्पताल पहुचे थे हॉस्पिटिल में तब मिने इनको कहा था कि मैं अस्पताल से डारेक्ट आपके मनास आओंगा और भक्तों से एक बार मिलकर जरू जाओंगा हर हर महादेव रूखरी थे थरी रूख काटों दया करीन तरशन आखों शंपो खरने परी पागों घरीने जरे रूख काटों दया करीन तरे से